अस्सलामुअलैकुम, welcome to kookingk.com। आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़ेदार और झटपट बन जाने वाला स्नैक। तो इसके लिए सबसे पहले चाहिए होंगे आपको उबले हुए आलू। यहाँ पर मैंने 2 अदद आलू को बॉईल कर कर इसे छील के अच्छे से मैश कर लिया है। इसके बाद बीफ को मैंने अदरक, लहसुन और नमक डालकर बॉईल कर कर इसे इस तरह से रेशा कर लिया है। आप चाहें तो बीफ की जगह चिकन का भी इस्तेमाल करते हैं। सेम आपने अदरक, लहसुन और नमक डालकर बॉईल करना है, then इसका रेशा कर कर इसे आलूओं में शामिल कर देना है। अब इसमें डाल देंगे चॉप किया हुआ हरा धनिया, एकदम बारीक चॉप करना है। साथ ही इसमें ऐड कर देंगे 2 अदद चॉप की हुई हरी मिर्चें, या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। इसके बाद इसमें डाल देंगे 1 अदद चॉप किया हुआ अनियन, एकदम बारीक चॉप किया हुआ होना चाहिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चाय का चम्मच लाल मिर्च, 1 चाय का चम्मच काली मिर्च, 1 चाय का चम्मच नमक ऐड करेंगे, 1 चाय का चम्मच लहसुन का पाउडर और आधा चाय का चम्मच अदरक का पाउडर। आप चाहे तो इसकी जगह दोनों का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। और 1 चाय का चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे और इन तमाम चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि आलू और बोटी अच्छे से मिक्स हो जाएं। अच्छे से मैश करने के बाद आपने इसे 2 से 3 मिनट के लिए छोड़ देना है। अब हम इसके बनाएंगे कबाब। थोड़ा सा पोर्शन लेना है आपने और हाथों में रोल कर कर कोई भी शेप जो भी आपको पसंद हो आप उस तरह के कबाब बना सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे ओवल शेप दे रही हूँ। आप चाहें तो इसे सीख कबाब की तरह भी बना सकते हैं, चाहे तो बॉल्स भी बना लें और चाहें तो ओवल शेप भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर इसे हाथों में रोल करते हुए कबाब तैयार कर लेना है। तो एक कबाब यहाँ पर तैयार हो चुका है, इसे साइड पर रखेंगे और बाकी के तमाम भी सेम इसी तरीके से तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कबाब रेडी कर लिए हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर मैंने 1 अदद अंडा लिया है, इसमें डालेंगे थोड़ी सी काले मिर्च, थोड़ा सा नमक और अब हम अंडे को अच्छे से फेंट लेंगे। तो अंडा फेंट चुका है। अब एक कबाब लेंगे, इसे अंडे में अच्छे से डिप करेंगे। अच्छे से डिप करने के बाद हम इसे ब्रेड क्रम्ब में अच्छे से कोट कर लेंगे। आप चाहे तो ब्रेड क्रम्ब की जगह पर कॉर्नफ्लेक्स भी यूज़ कर सकते हैं, उसे आप अच्छे से क्रश कर लें और इसकी जगह यूज़ कर लें। तो अच्छे से इसे कोट करने के बाद हम इसे एक तरफ रख देंगे और इन कबाब को तैयार करने के बाद आप इसे 1 महीने तक किसी भी डब्बे में डालकर फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो एक कबाब रेडी हो चुका है, बाकी के तमाम भी मैंने सेम इसी तरीके से रेडी कर लिए हैं। तेल हमारा यहाँ गर्म हो चुका है। एक एक करके हम कबाब को ऐड करेंगे। जितनी कढ़ाई में एक वक्त में जगह है उस हिसाब से आप कबाब ऐड कर लें और इसे दरमियानी आंच पर गोल्डन ब्राउन होने तक हमने फ्राई करना है, क्योंकि आलू और बोटी अच्छे से पके हुए हैं, हमने सिर्फ ऊपर से कलर देना है। तो यहाँ पर इसे दरमियानी आंच पर गोल्डन ब्राउन होने तक हमने इसे फ्राई करना है। तो यहाँ पर ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, इन्हें निकाल लेंगे और बाकी के तमाम भी हमने सेम इसी तरीके से फ्राई करने हैं। तो ये थी आज की रेसिपी। comment section में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।